Hello everyone, मैं Mithun Singh स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। अगर आप झारखंड में बीएड करना चाहते हो तो बिल्कुल सही वीडियो पे आपने क्लिक किया है। 3 से 4 मिनट में आपको जो फंडामेंटल बेसिक्स चीज़ें हैं वो मैं आपके सामने क्लियर करने की कोशिश करूंगा इस वीडियो में। सबसे पहले यहाँ से आप देख सकते हो झारखंड सरकार जो कि एंट्रेंस एग्ज़ाम लेकर के बीएड का एडमिशन लेती है। तो देखिए कोरोना के वजह से, जी हाँ, कोविड अभी चल रहा है, जिसके कारण से सरकार ने क्या फैसला लिया है कि इस बार जो है, इस पिछले बार की तरह इस बार भी बीएड का जो एंट्रेंस एग्ज़ाम होता है पूरे झारखंड में उसको कैंसिल कर दिया गया है और मेरिट के बेसिस पे एडमिशन लिया जाएगा। तो देखिए कैसे सारी चीज़ें ली जाएगी, स्टेप बाय स्टेप आपको मैं समझाऊंगा। सबसे पहले आप यहाँ से देख लीजिए, ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन को आप पढ़ोगे तो देखिए बीएड पाठ्यक्रम में शैक्षणिक सत्र, देखिए आप 21 से 23 में आपका बीएड कंप्लीट होगा, तो 21 से 23 के लिए आवेदन भरने के लिए आवश्यक सूचना दे दी गई है। और यहाँ पे बताया गया है कि आपको जो है सबसे पहले क्या करना होगा। देखिए एक वेबसाइट है, इस वेबसाइट को आप चाहो तो स्क्रीनशॉट ले लो वीडियो को, या फिर पेन पेपर पे आप नोट कर सकते हो, JCECEB। जी हाँ, ये आप गूगल पे सर्च करोगे तो जो पहला वेबसाइट आएगा उस पर क्लिक करके आपको पहुंच जाना है ऑफिशियल वेबसाइट पे। वहाँ पे आपको याद रखना है, आपको मैट्रिकुलेशन के अकॉर्डिंग अपना नाम और डेट ऑफ बर्थ डालना है और अपने माँ पिताजी का नाम, डेट ऑफ बर्थ के अलावा जो आपकी क्वालिफिकेशन है, मैट्रिकुलेशन, इंटर, ग्रेजुएशन की सारी चीज़ें आपको यहाँ पे फिल कर देनी है। इसके अकॉर्डिंग ही आपका मेरिट बनेगा। आगे देखिए, आगे जब आप आते हो तो यहाँ पे देख सकते हो बीएड के लिए जो है 2 वर्ष जो है लगते हैं, यानी कि 2 इयर्स का टेन्योर होता है इस कोर्स का। यहाँ से आप देख सकते हो ग्रेजुएशन लेवल पे ये ऑनलाइन एग्ज़ाम लिया जाएगा। तो देखिए अंतिम तिथि जो है इसकी, यानी कि लास्ट डेट ऑफ एप्लीकेशन है, वो 27/9 है। 27/9 यानी कि अक्टूबर, 27 अक्टूबर तक आपको क्या करना है, सारी चीज़ों को अपलोड कर देना है, अपना डॉक्यूमेंट वगैरह। याद रखिएगा स्कैन करके आपको डॉक्यूमेंट भेजना है। तो मैं कहूँगा कि 100-200 बचाने के चक्कर में आप खुद से मोबाइल से ना करें, कहीं कहीं गलत फाइल अगर अपलोड हो गया तो आप परेशानी में पड़ोगे, बाद में फिर एडिट वगैरह कराना पड़ेगा। इससे अच्छा कैफ़े जाइए और कैफ़े के पास बिल्कुल ठंडे दिमाग से सारी चीज़ों को अपलोड कर लीजिए वन बाय वन। अब देखिए क्वालिफिकेशन क्या चाहिए होता है बीएड के लिए। तो देखिए यहाँ पे उन्होंने लिख रखा है 55% मार्क्स चाहिए जो मैथमेटिक्स वाले के लिए है उनके लिए, और जो कैंडिडेट 50% बैचलर्स या मास्टर में जिन्होंने साइंस, सोशल साइंस से किया है 50% वो कर सकते हैं। या फिर अगर आप जो इंजीनियरिंग वाले लोग हैं उनके लिए 50% 55% क्राइटेरिया रखा गया। जो देखना इंजीनियरिंग वगैरह बीटेक वगैरह करते हैं, अगर वो बीएड करना चाहते हैं तो उनके लिए 5% एक्स्ट्रा यहाँ पे उन्हें लाना होगा, लेकिन नॉर्मल ग्रेजुएशन में आपको 50% में काम चल जाएगा। आगे देखिए The candidate will have to choose only one subject. देखिए अब वन सब्जेक्ट का क्या मतलब हुआ, आप केवल एक सब्जेक्ट को चूज़ करोगे। जैसे कि आपका मैथमेटिक्स ग्रेजुएशन में रखा हुआ है तो आप मैथमेटिक्स के लिए ही अप्लाई कर सकते हो। आप चाहोगे कि मैं केमिस्ट्री या फिजिक्स के लिए अप्लाई कर दूं तो आप एलिजिबल नहीं होगे। क्लियर है बातें? आगे देखिए एप्लीकेशन के लिए आपको देखिए मैंने जैसे पहले ही वेबसाइट बता रखा था, एक बार फिर से वेबसाइट बता देता हूँ, jceceb.jharkhand.gov.in। याद रखिएगा gov.in से जो एंड होते हैं वेबसाइट का डोमेन वो हमेशा क्या होता है, गवर्नमेंट होता है, ऑथेंटिक होता है। तो इसी नंबर पे आपको जाना है और एप्लीकेशन जो स्टार्ट होगी दोस्तों वो 7/9 से स्टार्ट होगी, जो कि 27 तक चलेगा। यानी कि आप जो है जल्द से जल्द अप्लाई कर लीजिए, बाद में सर्वर डाउन भी होता है और वेबसाइट क्रैश भी होती है, तो इनसे आपको बचना है। और जिनका NCC का प्रमाण पत्र है, देखिए उनको वेटेज मिलेगा यहाँ पे। तो NCC का अगर आपने ट्रेनिंग वगैरह ली है तो डेफिनेटली आपके फेवर में होने वाला है, ये चीज़ें आपके पक्ष में जाएगी। और जो आपने PG वगैरह करके रखा है उसको भी यहाँ पे आप अप्लाई, उसे भी आप यहाँ पे शो ऑफ कर सकते हो। शो ऑफ कहना तो गलत होगा, लेकिन आप शो कर सकते हो यहाँ पे। आगे देखिए अब फ़ी के बारे में थोड़ी सी डिस्कस कर लेते हैं। जनरल वाले स्टूडेंट और EWS, ठीक है ना, इनके लिए जो फी रखी गई है वो 500 रुपये रखी गई। मुझे तो सबसे पहले इस चीज़ से बड़ा प्रॉब्लम है, EWS ऐसे कैटेगरी को बनाया जाता है जो आर्थिक रूप से कमज़ोर होते हैं। तो सरकार को लगता है कि जो जनरल से आते हैं उन EWS में उनके पास बहुत सारा पैसा है। सरकार की नीति है अंधी नगरी चौपट राजा, जो भी हो सरकार को इस बारे में थोड़ा सा ध्यान देने की ज़रूरत होती है। जब वो कमज़ोर वर्ग से हैं तो उन्हें भी जो है फ़ी में रियायत देनी चाहिए, लेकिन यहाँ पे कोई रियायत नहीं है। ये अब हेमंत सोरेन से बेहतर कौन बता सकता है, जो कि बड़े बड़े दावे कर रहे थे कि 100 रुपये 200 रुपये में यहाँ पे जो है कैंडिडेट को फॉर्म भरने के लिए दिया जाएगा। कमेंट करके आप लोग बताइएगा अगर इस बात से आप सहमत या असहमत हो, कमेंट बॉक्स में ज़रूर आप बताएँ। आगे देखिए OBC से जो लोग आते हैं BC1 BC2 से, उन्हें 375 रुपीज़ यानी कि 375 रुपये देने होंगे एप्लीकेशन के लिए। और जो SC ST से आते हैं झारखंड राज्य के, I repeat Jharkhand राज्य के जो आते हैं उन्हें 250 रुपये देने होंगे। अगर आप बिहार, उत्तर प्रदेश या किसी अदर स्टेट के आपकी जो है डोमिसाइल है तो आपको जनरल में आना होगा, वो भी 500 रुपये आपको पे करना होगा। आप भले SC ST से हो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आप जनरल में काउंट हो जाओगे यहाँ पे। आगे देखिए मेरिट जो बनेगी उसके बाद में जो है आपकी आपत्ति भी ली जाएगी। अगर कोई आपका नाम वगैरह में कुछ गड़बड़ी आ गई, आपका परसेंटेज कम कर दिया गया, तो आप यहाँ पे अपील भी कर सकते हो। आगे बढ़ते हैं, 15% जो है बाहर के लोगों के लिए रिजर्व रहेगी और 85% यहाँ के लोगों के लिए रिजर्व रहेगी। बिल्कुल बेहतरीन डिसीजन है ये, अच्छा डिसीजन होता है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा सीट अपने स्टेट वाले के लिए रखें, क्योंकि आपको पता ही होगा बिहार हो या उत्तर प्रदेश हो या महाराष्ट्र हो, इवन कोई भी स्टेट हो, सारे गवर्नमेंट जो है स्टेट गवर्नमेंट चाहती है कि ज़्यादा से ज़्यादा उनका जो है बेनिफिट हो। तो खैर ये अच्छी बातें हैं। अब देखिए बात आता है कि गवर्नमेंट कॉलेज कैसे मिलेगा। At first जो एज ऑफ now आपके पास सबसे ज़रूरी चीज़ काम करना है, सबसे पहले आप अप्लाई कीजिए, उसके बाद जब काउंसलिंग वगैरह या मेरिट बनेगा तो अपलोड चीज़ें मैं कर दूंगा। इसके लिए आपको आना होगा हमारे टेलीग्राम चैनल से, ताकि आप हमारे साथ जुड़ पाएँ। तो नीचे कमेंट बॉक्स में देखिए आपको मिलेगा टेलीग्राम चैनल का लिंक, वहाँ से आप जुड़ सकते हो। या फिर अगर आप टेलीग्राम यूज़ करते हो तो वहाँ पे एक सर्च का ऑप्शन दिखता है, वहाँ पे आपको जाना है और कुछ नहीं करना है, बस Mithun Singh आपको लिख देना है। देखिए लगभग 4300 स्टूडेंट ज्वाइन कर चुके हैं हमारे टेलीग्राम चैनल को, यानी कि 4300। तो उसी ग्रुप को आप ज्वाइन कीजिएगा। हो सकता है कि ये वीडियो जब आप लेट से देख रहे हो तो ये 5000 भी हो जाए। तो याद रखिएगा जो चैनल का लोगो है वही वहाँ पे लोगो लगा हुआ है, तो उसी को आपको ज्वाइन करना है। एक और बात, अगर आपका कोई डाउट हो या फिर कुछ आपको पूछना हो तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी मिल सकते हो, @iMithun Singh आपको सर्च कर लेना है। इंस्टाग्राम पे मेरी आईडी आपको मिल जाएगी। तो @iMithun Singh आप सर्च करोगे मेरी आईडी मिल जाएगी। कोई भी हो तो वहाँ पे कम्युनिकेशन के लिए जो है हमेशा कमेंट वहाँ पे जो है मैसेज बॉक्स ओपन है मेरा। और ईमेल करना चाहते हो तो मुझे ईमेल कर लीजिए yourmithunsingh@gmail.com पे। Your Mithun Singh आप लिखोगे and without any space Singh लिखना है एंड @gmail.com पे आप मुझे मेल कर लोगे। तो चलिए फिलहाल के लिए इतना ही। You guys are amazing, keep reading, keep learning, keep growing. Thanks for watching this video, have a great day.